गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप लोग? क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? आपका मोस्ट welcome हमारे session में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी class current affair show. I hope guys कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब सारा पढ़ाई कर रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना session और हमारा current affairs. 20 जून की हम बात करेंगे, 19 जून भी इसमें इंक्लूड होगा। Good morning guys, good morning, good morning. कैसे हैं आप लोग? सबका मोस्ट welcome हमारी क्लास में, जो भी यहाँ प्रेजेंट हैं सबका मोस्ट welcome. Video को लाइक करना सबको, अगर आप शेयर कर पाएँ तो शेयर कर दीजिएगा भाई लोग, नहीं तो लाइक तो जरूर कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो Unacademy स्पेशल पे क्लास हमारी आज से रिज्यूम हो रही है। तो टेन टेन पे हमारी क्लास जो होती है हमेशा टाइमिंग टेन टेन पर पीएम। और यहाँ कौन सी हमारी क्लास होती है, तो जो आप सीए पढ़ रहे हो अभी उसका एमसीक्यूज हमारी रात की क्लास में होगा हमारा, ठीक है। तो डेट <coughs> 20 जून पता ही है आपको, और टॉपिक current affairs जो हम पढ़ रहे हैं उसका एमसीक्यूज। ये क्लास जरूर करिए। और ये क्लास कहां पर होगी, Unacademy स्पेशल पे, ठीक है दोस्तों। ये मेरी प्रोफाइल है, आप मुझे फॉलो कर लें ताकि मेरे सारे लेक्चर के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे Unacademy पर, <coughs> ठीक है। तो गाइस देख लीजिएगा, ये प्रोफाइल है, Abhijeet Mishra मेरा नाम है, आप ऐप को सर्च करके मुझे फॉलो कर लें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के अपना current affairs. और पहली इंफॉर्मेशन हमारे पास क्या है, तो पहली इंफॉर्मेशन जो हमारे पास आ रही है वो आ रही है about the United Nation High Commission for Refugee. इन्होंने क्या बताया है, इन्होंने बोला है कि 2021 में कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना देश छोड़ दिया, अपना मुल्क छोड़ दिया, क्योंकि, क्योंकि देखिए पहला इंफॉर्मेशन रैंकिंग रिपोर्ट और इंडिसेस आपके सामने पहली इंफॉर्मेशन। तो यहां पे भारत की बात ही रही है कि भारत से करीब 5 मिलियन लोग हैं जो कि इंडिया से डिस्पोज हुए हैं अदर, अदर कंट्रीज में due to climate change disaster in 2021। और अबाउट, और ये किसने बोला है, United Nation High Commission Refugees ने, कि भारत से 5 मिलियन लोग भारत से कहीं और बस गए हैं। रीजन क्या था, क्लाइमेट चेंज का और, अ, डिजास्टर का, ठीक है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं, क्या इंफॉर्मेशन देखिए। According to global trend report, ठीक, रिपोर्ट, ठीक है, ग्लोबल ट्रेंड रिपोर्ट, ये रिपोर्ट किसने निकाली है, United Nation High Commission for Refugee ने, ठीक है। ग्लोबल ट्रेंड रिपोर्ट एक रिपोर्ट आई है जिसे किसने पब्लिश किया है, United Nation High Commission for Refugees ने, ठीक है। इन्होंने क्या बोला है कि nearly 5 million people in India were internally displaced due to climate change and disaster in 21, 2021। यानी कि अगर देखो देखा जाए भारत में लगभग 5 मिलियन लोग ऐसे हैं जो कि मतलब जलवायु परिवर्तन और आपदाओं के कारण आंतरिक रूप से विस्थापित हुए हैं, ठीक है। तो आंतरिक रूप से विस्थापित हुए हैं लोग।
तो पांच मिलियन लोग विस्थापित हुए हैं sorry due to climate change और डिजास्टर की वजह से, ठीक है। तो एक पॉइंट तो हमारा ये है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और देखिए, the report reflect the period of January. दो ये डेटा कब से कब लिया गया? दिसंबर 2021 से लेके जनवरी 2021, मतलब जनवरी से हम शुरू करेंगे, जनवरी 2021 से लेकर पूरा दिसंबर 2021 तक का डेटा आपके सामने है जो ये दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। इस स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको हर पॉइंट को ध्यान देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The largest displacement due to disaster in 21 occurred in China. सबसे ज्यादा लोग विस्थापित हुए चाइना में, करीब 6 मिलियन लोग। नंबर टू पे फिलीपींस है 5.7 मिलियन और नंबर थ्री पे इंडिया, यानी यहां पे रैंक भी दी गई है। तो चाइना में सबसे ज्यादा लोग विस्थापित हुए, उसके बाद आपका फिलीपींस है, उसके बाद आपका इंडिया। तो इंडिया थर्ड नंबर पे है पूरे दुनिया में जहां पे सबसे ज्यादा लोग विस्थापित हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों कोविड नाइनटीन, आपने देखा कोविड नाइनटीन में किस तरह से जो लेबर थे, जो अपने स्टेट यूपी से या फॉर एग्जाम्पल बिहार से महाराष्ट्र गए थे, राजस्थान गए थे, और कोविड नाइनटीन के बाद इन्हें अपने घर आना पड़ा था। ये भी माइग्रेशन ही तो है एक तरह का, ये भी एक तरह का विस्थापन ही तो है, ठीक है। तो 4.9 मिलियन लोग इंडिया से विस्थापित हुए हैं, ठीक है। अब देखिए, by the end of 21 those displaced by war, violence और persecution and human right abuses stood at 89.3 million, up 8% on a year earlier. यानी टोटल हम बात करें तो टोटल 2021 में युद्ध की वजह से, हिंसा की वजह से, उत्पीड़न की वजह से और मानवाधिकार की वजह से करीब 89.3 लोग, अ, मिलियन लोग जो हैं वो रिप्लेस हुए, ठीक। मतलब कि अगर ये डेटा 2021 का है तो अगर हम 2020 से कंपैरिजन करें तो करीब 8% ज्यादा लोग विस्थापित हुए हैं 21 में, 20 से कंपैरिजन करें तो। तो ये टोटल है। तो टोटल 89.3 मिलियन लोग जो हैं पूरी दुनिया में वो विस्थापित हुए। और 2020 से अगर हम कंपेयर करें तो कितना ज्यादा, 8% ज्यादा। चिंता मत करिए, सारा डेटा इसे दिखा देंगे आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो किस देश में सबसे ज्यादा लोग गए हैं, तो यूएस में सबसे ज्यादा लोगों ने एप्लीकेशन दिया है। US world largest recipient of the new individual application, मतलब लोग एप्लीकेशन देते हैं ना कि हम आपके देश में शरण आते हैं, शरण लेना, तो यूएस नंबर 1 पर है, नंबर 2 पे जर्मनी है, नंबर 3 पे मैक्सिको है, नंबर 4 पे कोस्टारिका है और नंबर 5 फ्रांस है। यहां पे सबसे ज्यादा एप्लीकेशन रिसीव की गए हैं कि हम आपकी शरण में आना चाहते हैं, तो यूएसए, देन आपका, अ, नंबर 2 पे Germany, number 3 Mexico, number 4 Costa Rica, number 5 France. तो ये यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन हमारी कंप्लीट होती है। मैं फिर से आपको पूरी इंफॉर्मेशन दिखाता हूं कि पढ़ना क्या एग्जैक्टली मैं आपको है, ठीक है। देखिए सबसे पहला पॉइंट, आपको रिपोर्ट का नाम ध्यान देना है, ठीक है। तो जो रिपोर्ट हमारी है उसका नाम क्या है दोस्तों, <clears throat> उसका नाम है global trend report. Global trend report पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, रिलीज बाय, किसने रिलीज किया हुआ है दोस्तों, रिलीज बाय, तो रिलीज बाय आपका यूएनएचसीआर।
ठीक है, दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन इंडिया के बारे में क्या बात हुई है, तो अगर हम इंडिया के बारे में बात करें गाइस तो क्या बोला गया है, करीब 4.9 मतलब 5 मिलियन है, 4.9 मिलियन लोग जो हैं वो विस्थापित हुए हैं, ठीक है। और अगर हम रैंक की बात करें तो पहले नंबर पे चाइना है, नंबर 2 पे आपका फिलीपींस है और नंबर 3 पे आपका इंडिया है। अगर हम बात करते हैं in terms of the number कितने लोग विस्थापित हुए हैं। अगर हम ग्लोबल लेवल की बात करें, ग्लोबल लेवल पे, तो ग्लोबल लेवल पे करीब करीब 89.3 था ना, एक मिनट देख लेते हैं। हाँ, तो ग्लोबल लेवल पे 89.3 लोग विस्थापित हुए हैं और अगर हम 2020 से कंपैरिजन करें तो 8% ज्यादा लोग विस्थापित हुए हैं। और अगर हम बात करते हैं कि कौन से देश में एप्लीकेशन आया सबसे ज्यादा, तो देखिए पहले पे यूएसए है, नंबर 2 पे आपका जर्मनी है, नंबर 3 पे आपका मैक्सिको है, नंबर 4 पे कोस्टा रिका है और नंबर 5 पे आपका फ्रांस है। तो यही पूरी इंफॉर्मेशन है, बस आपने 5 पॉइंट में पूरी इंफॉर्मेशन कंप्लीट कर दी। एक बार आप देख लो फिर से पूरी बात। यहाँ पे रिपोर्ट का नाम, किसने निकाला है, भारत में क्या हो रहा है, ठीक। और ये रिपोर्ट कब से कब तक की है, तो 1 साल की है, जैन से लेकर दिसंबर तक की। फिर क्या बोला गया है, लार्जेस्ट डिस्प्लेसमेंट की बात करें, चाइना नंबर 1 पर है, नंबर 2 फिलीपींस है, नंबर 3 पे इंडिया है, ठीक। और अगर हम बात करते हैं पूरे ग्लोब, पूरे वर्ल्ड की, 89.3 मिलियन, मतलब 20 से कंपैरिजन करें तो 8% ज्यादा, US, then Germany, then Mexico, then Costa Rica, then France, ठीक है। तो ये रिपोर्ट आपके सामने थी। I hope कि आपने पूरी इंफॉर्मेशन देख ली। देखो कोई इंफॉर्मेशन देखने में बड़ी लगती है, अगर आप पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे, मैंने 5 पॉइंट में पूरे पॉइंट खत्म कर दिए, देख लीजिए आपको यहाँ पे इस तरह से। तो इस तरह से आप भी शॉर्ट नोट्स बना सकते हो। बहुत सारे बच्चे मुझे कंप्लेन करते हैं कि सर बहुत टाइम लगता है। नहीं, टाइम आपको पता होना चाहिए कौन से पॉइंट पर फोकस करना है और वो पॉइंट अपने कॉपी लिख लो आराम से। देखो 5 पॉइंट खत्म हुई सारा, ठीक है। तो पहली इंफॉर्मेशन हमारी कंप्लीट होती है गाइस। हम बात करेंगे अबाउट द यूएनएचसीआर। तो यूएनएचसीआर हेडक्वार्टर जिनेवा में है दोस्तों, ठीक। एस्टैब्लिशमेंट ईयर 1951 और हाई कमिश्नर कौन है यहाँ पे, फिलिप्पो ग्रांडी, मतलब ये महासचिव हैं। हाई कमिश्नर क्या आप इन्हें बोल सकते हो कि मतलब ये हेड है, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया दोस्तों, पहली इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो पहली इंफॉर्मेशन कंप्लीट है। और यूएस का डेटा क्या, मतलब देखो आप ऐसे समझ लो कि यूएसए में 188,900 एप्लीकेशंस आए हैं। डेटा है तो सामने आपके। डेटा आपको पढ़ना नहीं चाहिए, इतना डीप में क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपसे। डेटा होता मैं पहले ही बोलता आपसे कि डेटा पढ़ लो, यहां से क्वेश्चन नहीं पूछेगा। रैंकिंग पूछ सकता है आपसे, डेटा नहीं पूछेगा, आप परेशान ना हो। इंडिया की बात हुई है, इंडिया डेटा कर लो, 4.9 मिलियन लो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों। अब हम बात करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी की बात कर रहे हैं तो रिन्यूएबल्स 2022 ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट, एक रिपोर्ट आई है अक्षय ऊर्जा पर, रिन्यूएबल एनर्जी पर वैश्विक स्थिति रिपोर्ट। और इसमें क्या रैंकिंग है ध्यान से देखना, ठीक है। देखो तो यहाँ क्या बोला गया, अकॉर्डिंग टू 2022 ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट, ठीक है, यानी आपको पहला क्वेश्चन क्या मिल गया कि what is the name of report, report का नाम क्या है, ठीक है। तो रिपोर्ट का नाम क्या है, ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट 2022 का ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट की हम बात करें, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, किसने रिलीज किया है, किसने ये रिपोर्ट रिलीज किया, ठीक है, release by, release by R E N twenty one. ये क्या है दोस्तों, ये एक ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी Community है, आर ई एन ट्वेंटी वन, ठीक है, release by R E N twenty one, ठीक है। इसमें क्या बोला गया देखो, बोला गया India place third in the world for total renewable power capacity addition in the 21, ठीक है। इसका मतलब गाइस, इसका मतलब अगर हम केवल 2021 की बात करें, ठीक है, कि 2021 में किन देशों ने अपने अपने देश के अंदर रिन्यूएबल एनर्जी को कितना बढ़ाया है, तो भारत इसमें थर्ड नंबर पे है, थर्ड नंबर भारत इसमें है, थर्ड नंबर पे, ठीक है। देखिए तो इंडिया थर्ड नंबर पे है इन टर्म्स ऑफ 2021 में भारत ने अपनी रिन्यूएबल पावर कैपेसिटी कितनी बढ़ाई, ठीक है। नंबर वन पे कौन है, चाइना है, चाइना। तो नंबर एक पर आपका चाइना है, ठीक। तो चाइना ने देखो, देखो ध्यान रखना, चाइना ने करीब 136 गीगावाट, चाइना ने 136 गीगावाट कैपेसिटी बढ़ाई है। नंबर टू पे आपका यूएसए है, यूएसए ने करीब करीब 43 गीगावाट, 43, 43 गीगावाट की कैपेसिटी बढ़ाई है। और भारत की बात करें थर्ड नंबर पे, तो भारत ने 15.4 केवल, केवल 15.4, और तब भी भारत नंबर तीन पर। यानी चाइना से हम कितने पीछे हैं देख लीजिए। चाइना 136 गीगावाट की एनर्जी जो है वो ऐड कर चुका है अपने यहाँ, और यूएसए 43 और हम लोगों ने 15.4 गीगावाट। तो ये बात हो रही केवल 2021 की, ठीक है। इतना आपने पढ़ लिया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट देखिए। अब जो ये ग्लोबल स्टेटस रिपोर्ट है तो इसके हिसाब से सेवनटीन्थ एडिशन है, ठीक है। चलो एडिशन, तो चौथा पॉइंट दोस्तों एडिशन। तो ये जो एडिशन है रिपोर्ट का, ये सेवनटीन्थ एडिशन है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पे और पॉइंट क्या है, बस इतना खत्म। तो आराम से पढ़ लो, आपको दिक्कत ही नहीं है। तो गाइज यहां पर हम क्या बात कर रहे थे, global status report 2022 release by the R E N twenty one. R E N twenty one एक Community है, और उसने क्या बोला है कि अगर हम केवल 2021 की बात करें तो कौन से देश ने अपने टोटल एनर्जी में कितना रिन्यूएबल एनर्जी ऐड किया है उसकी हम बात करें तो भारत नंबर तीन पर है। भारत ने 15.4 गीगावाट ये एनर्जी ऐड की है। नंबर एक पर चाइना है, चाइना ने 136 गीगावाट एनर्जी ऐड की है, और यूएसए नंबर टू पर है, यूएसए 43 गीगावाट। और फिर क्या बोला गया कि 17 सीरीज है ये, मतलब सत्रहवां एडिशन है ये, काम खत्म हो गया आपका, ठीक है दोस्तों। देखो यहाँ पे तो दो रिपोर्ट और इंडिसेस थे और डरने की बात नहीं है, हमने पॉइंट टू पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर दिया कि पढ़ना क्या है, रिपोर्ट का नाम किसने रिलीज किया है, क्या रैंक है इंडिया की, और इसके अलावा इंडिया कौन से नंबर पे है, तो पहले नंबर पे, टू नंबर कौन है, बस खत्म बात। एक साल की रिपोर्ट है, दो साल की रिपोर्ट है, कौन सा एडिशन है, हमें सारे पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर देंगे आराम से। आप आराम से आप, आप चाहे नोट्स बना जाए आपके दो आराम से, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे। तो पहली इंफॉर्मेशन हमारी रिपोर्ट और इंडिसेस की कंप्लीट कर ली हमने। अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सेगमेंट हमारा अपॉइंटमेंट और रिजाइन का। और यहाँ पर सबसे पहले हम क्या बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं हमारे देश में छह हाईकोर्ट के जज का अपॉइंटमेंट हुआ है, कुछ लोग का ट्रांसफर हुआ है, कुछ लोग नए अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। अब ये छह हाईकोर्ट कौन कौन से हैं और कौन कौन यहाँ पे बना चीफ जस्टिस, आइए बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो government clear the appointment of the new chief justice in six high court. तो छह नए चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं छह हाईकोर्ट में, ठीक है। अब ये लोग कौन से हैं देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, तो यूनियन गवर्नमेंट ने क्लियर क्लियरेंस दे दी अपनी appointment of the new chief justice in the six high court. अब ये लोग कौन होंगे वो देखिए, देखिए ध्यान से, justice Vipin Sanghi of the Delhi high court, ठीक है, will be appointed as the chief justice of the Uttarakhand, ठीक है। देखो तो दिल्ली हाई कोर्ट में एक जज थे विपिन सांघी, इनका प्रमोशन हो गया है और ये चीफ जस्टिस बन गए हैं उत्तराखंड हाई कोर्ट में, ठीक है, उत्तराखंड हाई कोर्ट। यानी पहला पॉइंट, अगर हम उत्तराखंड हाई कोर्ट की बात करें दोस्तों तो यहां पे विपिन सिंह, विपिन सिंह बने हैं, ठीक है, विपिन सिंह बने हैं यहां पे नए चीफ जस्टिस, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Justice Rashmin M Chhaya, justice Rashmin N Chhaya, ठीक है, ये गुजरात हाई कोर्ट में जस्टिस थी, इनका भी प्रमोशन हो गया है और ये चीफ जस्टिस बनी है, कहां की बनी है, गुवाहाटी हाई कोर्ट की बनी है, गुवाहाटी, धुलिया जी थे ना पहले वहां पे। तो देख लो रश्मिन एम छाया ये गुजरात हाई कोर्ट में जज थी केवल, और ये कहां अपॉइंट हुई है, chief justice of the Guwahati high court, ठीक है। यानी कि दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा पास मतलब गुवाहाटी हाई कोर्ट है, ठीक है। तो वहां पे रश्मिन एम छाया अपॉइंट हुई है एज अ चीफ जस्टिस, ठीक है। दो हो गया हमारा, आगे बढ़ते हैं। Telangana high court chief justice, Telangana high court के चीफ जस्टिस हैं सतीश चंद्र शर्मा, तो इनको अपॉइंट किया गया है दिल्ली हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस। अब तो इनका ट्रांसफर हुआ है तो, तो तेलंगाना हाई कोर्ट के जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा, सतीश चंद्र शर्मा ये अपॉइंट हुए हैं दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, मतलब तीन यहां पर हो गया दोस्तों, ठीक है। और आप लोग टेबल बनाना, टेबल, और टेबल में हाई कोर्ट का नाम और कौन अपॉइंट हुआ है वो देख लेना। टू जज of the Bombay high court, justice Amjad A Sayed और जस्टिस एस एस शिंदे, ये लोग चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं हिमाचल प्रदेश के और राजस्थान हाई कोर्ट के, देख लीजिए। तो यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, अमजद ए सईद, ठीक। तो अमजद ए सईद जो है ये जज थे बॉम्बे हाई कोर्ट में और अब ये chief justice of Himachal Pradesh बन गए हैं। और जस्टिस एस एस शिंदे की बात करें, ये क्या बन गए हैं, ये राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन गए हैं, ठीक है। देखिए आप लोग के लिए अच्छा है कि टेबल बना लेना और टेबल से पढ़ोगे तो इजी और रहेगा तुम्हारे लिए, ठीक है। चलिए, तो ये इंफॉर्मेशन दी दोस्तों हमने आपको, ठीक है, आराम से याद कर लीजिएगा। तो इतनी इंफॉर्मेशन हमारे सामने आपकी हो चुकी है, ठीक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो आपको याद होगा हमारे देश के ऑनरेबल राष्ट्रपति जी ने chief justice of Guwahati high court justice Sudhanshu Dhulia को और जज in the Gujarat high court justice Jamshed Burjor Pardiwala को सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट किया था। ये हमने पहले ही पढ़ाया हुआ है आपको, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब हमारा नेक्स्ट सेगमेंट बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमी, ठीक है। तो बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमी में हम लोग क्या बात करने वाले हैं आपसे? पांच ही हुआ क्या आप लोग बोल रहे हो? एक मिनट, तेलंगाना का बता दो भाई आपको कितना हो गया? पांच हुए, तो पांच हुए हैं, एक मिनट देख लेते हैं। तो यहां पर देखिए विपिन सिंह होगा एक तो, ठीक है, रश्मि नाचार्य हो गई दो हो गई, और तेलंगाना तीन हो गए, अच्छा चार यहाँ पे हुए, हाँ चार पांच, एक नाम रह गया, ठीक है। तो एक नाम कोई बात नहीं है, रात वाली क्लास में हम करवा देंगे एक नाम कौन सा है आपका, रात वाली क्लास टेन टेन पर आप आएंगे तो वहां पर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सुबह सुबह यार इन्फॉर्मेशन को कंपाइल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट साइट पे अगर टाइम नहीं मिलता कि हम और सर्च कर लें, तो एक दो डेटा अगर रह गया तो रात वाली क्लास में कंप्लीट करा देंगे, ठीक है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन बैंकिंग फाइनेंस की बात करेंगे। तो बैंकिंग फाइनेंस में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन है इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक की। तो इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक ने लॉन्च किया है exclusive saving account for the kids, मतलब बच्चों के लिए, जिसका नाम होगा एंजॉय, ENJOI। आपके एग्जाम में जरूर ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, जब कोई बैंक कुछ नई चीज निकालता है तो वो हमेशा एग्जाम के लिए जरूरी होता है। तो इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक ने बच्चों के लिए सेविंग अकाउंट लॉन्च किया, अकाउंट लॉन्च किया एंजॉय, ENJOY। अच्छा देखिए दोस्तों, तो इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें, इन्होंने अनाउंसमेंट किया है the launch of an exclusive saving account for kids, इसका नाम है enjoy, with effect from 19 June. Date आपके साथ पूछी नहीं आती है। तो किस बैंक ने एंजॉय नाम का एक सेविंग अकाउंट निकाला है फॉर द चिल्ड्रन? आंसर होगा हमारा इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है। एक पॉइंट तो हमारा ये हो गया। दूसरा देखिए, अब enjoy will allow kids of 0 से 18 साल, मतलब कि 1 साल, 2 साल, 3 साल, मैक्सिमम 18 साल। तो इसमें मतलब कहने का मतलब कि 0 से 18 साल बोला हुआ है, इन बच्चों का बैंक में अकाउंट खुल जाएगा, ठीक है, और under the supervision of their parents, यानी इनके पेरेंट्स जो होंगे वो इस अकाउंट को देखेंगे। लेकिन अगर किसी बच्चे को डेबिट कार्ड चाहिए तो उसकी एज 10 साल या उसके ऊपर होनी चाहिए, will get the option for a personalised debit card. मतलब भले आपका अकाउंट आपके पेरेंट्स देखेंगे, लेकिन अगर आपकी एज 10 साल इसके ऊपर हो चुकी है तो आपको पर्सनली डेबिट कार्ड भी दिया जाएगा। तो ये, ये हालांकि ये सब पूछा नहीं आता एग्जाम में, सिंपल यही केवल कि भाई एंजॉय नाम का सेविंग अकाउंट है, किसने लॉन्च किया, तो Bank का नाम बताना है आपको बस, उसके बारे में डीप में इंफॉर्मेशन पूछी नहीं आती है, ठीक है। अजीत जी कोई दिक्कत नहीं है, आप स्पैम मत करें, कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान ना हो, ठीक है। चलिए तो यहां पर पॉइंट हमारा हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। About the Equitas Small Finance Bank, तो इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है। It's fun banking is the tagline, और रानी रामपाल और स्मृति मंधाना ब्रांड एम्बेसडर है, मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं आपको, ठीक है। तो it's fun banking is tagline और चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। रीजन पॉइंट की बात करें तो अभी रिजर्व Bank ऑफ इंडिया ने अप्रूवल दे दिया था अपना इक्विटस स्मॉल फाइनेंस Bank, ये रीअपॉइंट कर सकते हैं, रीअपॉइंट पीएन वासुदेवन को as the MD and the CEO for 1 year. तो पीएन वासुदेवन को एमडी सीईओ अपॉइंट किया जा रहा है इक्विटस स्मॉल फाइनेंस Bank का एक साल के लिए। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया ने अपना अप्रूवल दे दिया, ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। दूसरी इंफॉर्मेशन सेबी के बारे में। तो सेबी ने एक कमेटी बनाई है, एडवाइजरी कमेटी। कमेटी क्या काम करेगी, कौन लीड करेगा, हम सारी बात करने वाले हैं आपसे। देखिए दोस्तों, देखिए तो सेबी ने एक कमेटी बनाई है जिसका नाम है building advisory committee to advise and assist on the premises related matters like planning, acquisition and the furnishing. देखिए दोस्तों, इसका मतलब प्रीमाइसेस का मतलब क्या होता है, जैसे आप किसी Bank में जॉब कर रहे हो तो हम क्या बोलते हैं, ये Bank का प्रीमाइसेस है, इंटरनल चीजें हैं ना। तो सेबी ने एक कमेटी बनाई है, एडवाइजरी कमेटी, और ये एडवाइजरी कमेटी जो है ये अपना डेटा जो अपना एडवाइस करेगी on premises related to the matters like planning, acquisition and furnishing. यानी सेबी की प्लानिंग कैसे होनी चाहिए, सेबी और मतलब फॉर एग्जांपल अगर हम एक्विजिशन की बात करते हैं, आ, कौन सी कंपनी कैसे एक्वायर कर रही है, ठीक है, और फर्निशिंग की बात यहां पे हम करना है, ठीक है। तो फर्निशिंग का मतलब यहां पर क्या हुआ, फर्निशिंग का मतलब पूरा होता है कि जैसे दोस्तों फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें, मान लीजिए मेरी कंपनी है, मैंने आपको एक्वायर किया, तो मैंने क्या किया, कंपनी एक्वायर के बाद सारे एम्प्लॉय निकाल दिए, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो प्लानिंग, एक्विजिशन एंड फर्निशिंग, इसका मतलब क्या हुआ, मेनली ये जो मैटर है ये मैटर एक्विजिशन को लेकर है। तो मतलब एक्विजिशन की प्लानिंग कैसी होती है, एक्विजिशन कैसे हम करते हैं, और फर्निशिंग का मतलब पूरा प्रोसेस कि किसी को हमने एक्वायर कर लिया तो क्या-क्या उसके अंदर होने वाली चीजें। तो सेबी, भाई सिंपल सी बात है, अगर कैपिटल मार्केट की बात करें तो सेबी इज द रेगुलेटर, तो ये सेबी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसी का भी लॉस ना हो, है ना। तो प्लानिंग, एक्विजिशन एंड फर्निशिंग के लिए यहाँ पे कमेटी बनी है। कमेटी को लीड कौन कर देते हैं, देखिए तो कमेटी को लीड करेंगे, 7 मेंबर कमेटी है, 7 लोग उसमें हैं, और इसको लीड करेंगे हेडेड बाय द बीके कटियाल।
ये है former chief general manager at the Reserve Bank of India, former अभी नहीं है। तो मिस्टर बीके कटियाल इसको, इसको मतलब कमेटी को लीड करेंगे, ठीक है। तो सात मेंबर कमेटी है, लीड बाय द बीके कटियाल जी, ठीक। और basically planning, acquisition and furnishing को लेकर ये एडवाइस करेंगे सेबी को क्या नॉर्म्स होने चाहिए हमारे, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे पास। तो सेबी ने एक एडवाइजरी कमेटी अपॉइंट की है। इसका काम क्या होगा? सेबी को एडवाइस करना on the planning, on the acquisition, on the furnishing norms, ठीक। सेवन मेंबर कमेटी है ये, हेड बाय द बीके कटियाल। ये फॉर्मर चीफ जनरल मैनेजर हैं of the Reserve Bank of India. दोस्तों एक पॉइंट हमारा ये हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सेबी के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं बहुत बार। सेबी का हेडक्वार्टर, इसके चेयरमैन, स्टैब्लिशमेंट ये कब हुआ, एक्ट कब पास हुआ, ये सारी बातें हम पहले कर चुके हैं। सेबी ने रिसेंटली बहुत सारी कमेटी बनाई, उन कमेटी का रिवीजन बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल देख रहे तो सेबी ने एक कमेटी को फिर से बनाया था, ठीक है। कमेटी थी advisory committee for the leveraging regulatory and technology solution, इसको लीड कर रहे थे सुनील वाजपेयी जी। सेबी ने 21 मेंबर कमेटी को फिर से बनाया है on the market data advisory committee, lead by the M S Sahu ji, ठीक है। ये मैंने पढ़ाया आपको। सेबी ने सेकेंडरी मार्केट एडवाइजरी कमेटी को फिर से बनाया बनाया है, इसको लीड करेंगे जी Mahalingam ji. Supreme Court appointed panel for recovery of money from NSEL defaulters, Pradeep Nand Pradeep Nandrajog इसके इसको लीड करेंगे, ठीक है। और SEBI constituted advisory committee for the ESG, environmental social governance related matters, Navneet Munot से लीड करेंगे। ये सब हम लोग पढ़े हुए हैं पहले से, ठीक है, ये सब पढ़े हम लोग पहले से पढ़े हुए हैं, रीजन पॉइंट सारे के सारे हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हेडिंग हमारी कौन सी है? तो नेक्स्ट हेडिंग यहाँ पे हमारी नेक्स्ट सेगमेंट हमारा एमओयूज और एग्रीमेंट की हम बात करेंगे। और यहाँ पर पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों देखिए, यूरोपियन यूनियन है ना, आपको पता होना चाहिए कि चाइना ने चाइना ने हमारे देश में China, Australia, South Korea, New Zealand, इसके अलावा जो एशियन कंट्रीज हैं, पंद्रह देश, पंद्रह देशों ने दुनिया का सबसे बड़ा regional regional comprehensive economic plan बनाया है, मतलब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। और ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होने वाला। भारत को इसमें अलाउ मतलब बुलाया गया था, बट भारत ने मना कर दिया, क्योंकि भारत को पता है कि चाइना हम सारे देशों में घुस जाएगा, हमको बर्बाद कर देगा, है ना। तो इंडिया भी अब देख रहा है कि वो और कहां कहां फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपने पढ़ा कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ, यूएई के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, मॉरिशस के साथ, इन सब के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया हुआ है। और अब हम यहाँ और यूके के साथ, यूके से करने वाले हैं, यूके से डील चल रही है। अब यहां पर हम बात करेंगे यूरोपियन यूनियन की। यूरोपियन यूनियन ने पहले ही भारत से बोला था for the free trade agreement, लेकिन भारत ने ध्यान नहीं दिया था। लेकिन अब फिर से फिर से फाइल खुल रही है और भारत और European Union free trade agreement पर जो डील होने वाली है उस पर नेगोशिएशन करने के लिए रेडी है। What is the meaning of negotiation?
इसका मतलब ये होता है कि कौन से प्रोडक्ट और सर्विस पर भारत छूट देगा और कौन से प्रोडक्ट और सर्विस पर सर्विस पर ये छूट देंगे, क्योंकि फ्री का मतलब क्या, टैक्स होना नहीं है, कोई इंपोर्ट ड्यूटी होनी नहीं है यहाँ पे, है ना। तो इंडिया और ईयू रीलॉन्च, मैंने क्या बोला, रीलॉन्च किया गया negotiation for the India EU free trade agreement, ठीक है। देखिए पूरी इंफॉर्मेशन क्या है यहाँ पे, तो पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे, तो इंडिया और EU have formally relaunch the India EU free trade agreement negotiation, ठीक है। तो भारत क्यों इसमें इंटरेस्टेड नहीं था, पता क्यों? क्योंकि भारत का जो ट्रेड है विद द ईयू, तो भारत अभी तक सरप्लस में रहता है। सरप्लस मीन्स हम यहाँ पे एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं और इंपोर्ट हम कम करते हैं। यूरोपियन यूनियन में बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पे एग्रीकल्चर नहीं होता है, जो ठंडे प्रदेश हैं एकदम, जहां पे खेती नहीं होती। तो यूरोपियन यूनियन भारत का एग्रीकल्चर जो पार्ट है ना, वो इंपोर्ट ज्यादा करता है। तो भारत का ईयू के साथ सरप्लस रिलेशन है, मतलब हम इंपोर्ट कम करते हैं, एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं। तो भारत को लगता है कि भाई अगर हमने फ्री ट्रेड किया तो हो सकता है भविष्य में कि हमको लॉस हो जाए, क्योंकि यूरोपियन यूनियन कंपनी भाई हम इंपोर्ट ज्यादा करते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, अभी हम फ्री कर देंगे सब कुछ तो क्या होगा, फ्री करने जो हमें टैक्स वैक्स मिल रहा है वो मिलेगा नहीं हमको, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो अब देखिए union minister for commerce and industry, consumer affairs and food and public distribution and textile Shri Piyush Goyal ji. तो भारत की तरफ से पीयूष गोयल जी और ईयू की तरफ से मिस्टर वाल्दिस डोम्ब्रोवस्की, हिंदी में देखिए नाम इनका, हिंदी में इनका नाम क्या है, वाल्डिस डोम्ब्रोवस्की, वही नाम है, सेम नाम है, ठीक है। ये कौन है, ये एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट हैं of the European Union Commission. तो formally relaunch the India EU free trade agreement negotiation. ये नाम ध्यान दीजिएगा भाई, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन तो बनेंगे ही बनेंगे, आपको बताइए। तो स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन बनेंगे आपसे कि भारत ने कौन से देश के साथ for example free trade agreement negotiation फिर से लॉन्च कर दिया है, तो ईयू है। अब नंबर टू पे क्या बोला कि भारत की तरफ से पीयूष गोयल जी थे, उधर से कौन थे, तो उधर से कौन थे भाई, वाल्दिस डोम्ब्रोवस्की थे। तो इन दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशंस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए इंडिया का जो एक्सपोर्ट है to the EU jump 57% in the financial year 21-22। तो मतलब 2021-22 की बात करें दोस्तों, ठीक, और इसको हम 2020-21 से कंपैरिजन करें तो 21-22 में हमको 57% ज्यादा ग्रोथ मिली है एक्सपोर्ट में। उसका रीजन एग्रीकल्चर ही है, इसका सबसे बड़ा रीजन एग्रीकल्चर है। देखो यूरोप में बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पे कॉन्ट्रैक्ट लेबर फार्मिंग चलती है। इसका मतलब ये होता है कि यूरोप में जो बड़े शहर हैं जहां लोग खेती करते हैं, तो ये खेतीहर जो होते हैं ये गांव वांव से आते हैं, ये आते हैं, ये लेबर टाइप के होते हैं, ये आते हैं बड़े शहर में, बड़े फार्म्स में आते हैं, वहां फार्म्स होते हैं और वहां खेती करते हैं। तो कोविड नाइनटीन में ये लोग भी अपने घर चले गए थे। तो यूरोप के बहुत सारे देशों के पास खेती की कमी पड़ गई थी, एग्रीकल्चर की जो प्रोडक्ट होते हैं, तो भारत से इंपोर्ट किया गया था। तो 21-22 में 57% ज्यादा ग्रोथ मिली हमको एक्सपोर्ट में, ये बोला गया है, और करीब छप्पन मिलियन डॉलर, तो छप्पन बिलियन डॉलर, सॉरी छप्पन बिलियन डॉलर हमने एक्सपोर्ट किया था। और फिर क्या बोला गया, India has a surplus trade with EU. जो मैंने क्या बोला था कि भारत का सरप्लस ट्रेड है, सरप्लस में भारत प्रॉफिट मिलता है हमेशा, हम इंपोर्ट कम करते हैं, एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं इनको, है ना। तो ये देखो पॉइंट हमारे पास है, तो ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया व्हाट इज द मैटर, है ना। तो बस आपको ध्यान देना इतना कि भारत ने कौन से देश के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशन को फिर से लॉन्च कर दिया, भारत को कौन रिप्रेजेंट कर रहा था, यूरोपियन यूनियन को कौन रिप्रेजेंट कर रहा था, और ये थोड़ा सा डेटा देखना, थोड़ा सा हो सकता है कि आपके एग्जाम में आ जाए, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन में ऐसे आ सकते हैं पॉइंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अबाउट द यूरोपियन यूनियन, तो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर कहां पे दोस्तों, ब्रुसेल्स में है। स्टैब्लिशमेंट ईयर उन्नीस सौ तिरानवे। प्रेसिडेंट उर्सुला वॉन डर लीन, ये भारत दौरे पर भी आई थी। अभी इंडिया में रायसीना डायलॉग हुआ था, रायसीना डायलॉग, उसमें चीफ गेस्ट भी थी। और मेंबर कंट्री 27 कंट्रीज में है, ठीक है, 27 मेंबर कंट्रीज के हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट हेडिंग की हम बात करें नेशनल अफेयर्स, जहां पर पहला पॉइंट आपको हम दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों <clears throat> यहां लिखा है 50, 50 का मतलब इंडिया और वियतनाम के डिप्लोमेटिक टाइज को 50 साल पूरे हो चुके हैं। वियतनाम का सारस, हमारा मोर, ये लोगो है, मतलब ये लोगो है, तो लोगो ध्यान से देख लो, तो लोगो में सारस है और मोर है। 50 साल कंप्लीट, ये हमारा झंडा, ये उनका झंडा, ठीक है। तो वियतनाम और इंडिया के 50 साल पूरे हो चुके हैं डिप्लोमेटिक टाइज को, जिसको लेकर एक कॉमन लोगो लॉन्च किया गया, ठीक है दोस्तों। देखिए 50 साल हो चुके हैं इंडिया वियतनाम के डिप्लोमेटिक रिलेशंस को, ठीक है। तो हमारे विदेश मंत्री जयशंकर जी, ठीक, और वियतनाम के विदेश मंत्री, इनका नाम को याद रखना पड़ेगा, इनका नाम है बुई थान सोन। क्या नाम है? बुई थान सोन। इनका नाम याद रखना पड़ेगा, बुई थान सोन। तो वियतनाम के विदेश मंत्री हैं बुई था, बुई थान सोन। लोगों ने मिलकर ज्वाइंट लोगो लॉन्च किया, depicting long standing India Vietnam partnership. तो इंडिया और वियतनाम के डिप्लोमेटिक रिलेशन के 50 साल पूरे हो चुके हैं। इस मौके पर एक लोगो लॉन्च किया गया और लोगो लॉन्च किया हमारे विदेश मंत्री ने, उनके विदेश मंत्री ने। हमारे विदेश मंत्री कौन है? जयशंकर जी हैं। उनके विदेश मंत्री कौन है? तो बुई थान सोम जी हैं, ठीक है। और लोगो देख लो यहाँ पे दोस्तों, the image represents long standing friendship between India and Vietnam through a peacock and a crane, ठीक है। The bird of national importance in the two countries respectively, जो मैंने बताया। तो सारस इसमें है, मोर इसमें है, 50 साल लिखे हुए हैं। तो ये पॉइंट आप देख लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। तो एक कॉमन लोगो लॉन्च किया गया। इसके पहले इंडिया नीदरलैंड के बीच में, हाँ, इंडिया और जापान के बीच में, इंडिया और इसराइल के बीच में भी लोगो लॉन्च किए गए थे, ठीक है। <clears throat> चलिए और क्या दोस्तों, तो it also include the numeral 50, लोगों के बारे में बोला है, 50 है ना, देख लीजिए यहाँ पे, uh, denote the 50 years of the diplomatic relations and the national flag of the, जो मैंने बताया आपको, ठीक है। तो ये बात लोगों के बारे में हो रही है, लोगों आपने देख ही लिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Vietnam, Vietnam capital Hanoi, currency dong चलती है यहाँ पे। वियतनाम करेंसी डोंग है, याद कर लीजिएगा, करेंसी उनसी आपको याद नहीं रहती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे इंटरनेशनल अफेयर्स की, और इंटरनेशनल अफेयर्स में हम बात करेंगे डिफेंस की, और हमारे लिए थोड़ी चिंता वाली बात है। चाइना ने लॉन्च कर दिया अपना तीसरा और सबसे advance aircraft carrier named Fujian. तो चीन ने फुजियान नाम का अपना तीसरा सबसे बड़ा उन्नत विमान वाहक लॉन्च किया है, ठीक है। विमान वाहक सिस्टम सब मतलब दोस्तों जो शिप होती है ना, मतलब ये जहां पर क्या होता है, ये पट्टी होती है जहां पे एयरक्राफ्ट खड़े होते हैं, है ना, विमान वाहक, उसकी हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो चाइना ने अपना तीसरा मोस्ट एडवांस एयरक्राफ्ट कैरियर नाम लॉन्च कर दिया है, नाम फुजियान। भारत के पास दो थे पहले, अभी एक रह गया है और एक बन रहा है जो अगस्त में जाएगा, है ना। तो भारत अभी से पीछे है, ठीक। तो चाइना ने लॉन्च किया है अपना तीसरा aircraft carrier named Fujian on 17 June 2022। Date नहीं पूछेगा आपसे, आप फुजियान याद कर लीजिए पहले। It is China most advance as well as the first fully domestically built naval vessel, यानी ये चाइना का सबसे एडवांस और पूरी तरीके से चाइना बना हुआ ये एयरक्राफ्ट कैरियर। नाम क्या है? फुजियान नाम है इसका, ठीक है। इसके पहले देखिए तो चाइना का पहला जो एयरक्राफ्ट था उसका नाम क्या था? लियोनिंग, ठीक, और ये 12 में लॉन्च किया गया था। उसके बाद चाइना ने अपना दूसरा करियर शैडोंग लॉन्च किया था, 19 में लॉन्च किया था, ठीक है। तो <coughs> पहले का नाम लियोनिंग था और दूसरे का नाम शैडोंग था और तीसरे का नाम क्या है? फुजियान हो चुका है। फुजियान है क्या दोस्तों? फुजियान, तो फुजियान जो है ना, ये एक प्रांत है चाइना में, एक स्टेट है, उसके नाम पे ये लॉन्च किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो चाइना ने अपना, चाइना ने अपना तीसरा करियर लॉन्च कर दिया है, नाम क्या इसका? फुजियान है, और ये सबसे ज्यादा एडवांस है और पूरी तरीके से चाइना बना हुआ है। इसके पहले दो एयरक्राफ्ट के और थे, पहला लियोनिंग 12 में और शेडोंग 19 में, और अब फुजियान आ चुका है 22 में, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन ये, China capital Beijing, currency, uh, yuan and president Xi Jinping. दोस्तों आगे बढ़ते हैं, स्पोर्ट्स की बात करेंगे आपसे। तो स्पोर्ट्स में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन आपके लिए दोस्तों, prime minister to launch historic torch relay और for the 44th chess olympiad on 19 June. दोस्तों हम सबको पता है कि चेस ओलंपियाड चेन्नई में होने वाला है, हालांकि चेस ओलंपियाड में अभी तक टॉर्च रिले नहीं होता था, तो भारत पहला देश बन गया है जहां पे चेस ओलंपियाड में टॉर्च जलाया जाएगा। And our honourable prime minister is the first leader.
पहले लीडर बन गए हैं जिन्होंने टॉर्च रिले शुरू किया था चेस ओलंपियाड में, ठीक है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं, देखिए दोस्तों। तो prime minister Narendra Modi will launch the historic torch relay for the forty fourth edition chess olympiad, ठीक, जो कि, अ, इन न्यू दिल्ली, दिल्ली से लॉन्च हुआ है, हालांकि ये चेन्नई में होने वाला इवेंट है, ठीक है। तो ऐतिहासिक मशाल का शुभारंभ दिल्ली से किया है, ठीक है। देखिए, for the very first time the International Chess Federation FIDE has instituted the Chess Olympiad torch which is not, which is part of Olympic tradition but was never done in the Chess Olympiad. देखो क्या बोला गया, ध्यान सुनना। फाइड ने क्या बोला है, फाइड क्या है, फाइड इनकी बॉडी, रेवोल्यूशन बॉडी है, जैसे क्रिकेट की आईसीसी है और फॉर एग्जांपल फुटबॉल की फीफा है, तो फाइड चेस की बॉडी है, ठीक। तो फाइड ने क्या बोला है कि अभी तक चेस ओलंपियाड में हम लोग टॉर्च रिले नहीं करते थे, तो पहली बार ऐसा हुआ कि टॉर्च रिले हो रहा है, ठीक है। India will be the first ever country to have the chess olympiad torch relay. तो भारत पहला देश बन गया जहां पे टॉर्च रिले हो रहा है, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे दोस्तों, तो यहाँ पे दिल्ली में लॉन्च किया गया, लेकिन ये इवेंट कहाँ पे, चेन्नई में होने वाला दोस्तों, ठीक है। तो मैं फिर से वही बोल रहा हूं कि ध्यान देना इस बार मैंने क्या बोल रहा हूं, हाँ विश्वनाथन आनंद जी को दिया गया था टॉर्च, जी हाँ। तो ये चेन्नई में होने वाला है, ठीक है, इसे ध्यान दीजिएगा। तो पहली बार ऐसा हुआ कि टॉर्च रिले शुरू हुई है, ठीक है, ये हमने पढ़ा दिया आपको। अब बात करते हैं फाइड की। तो फाइड का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे, लुसाने में, स्विट्जरलैंड में। और प्रेसिडेंट कौन है इसके, प्रेसिडेंट है आरकेडी वोरकोविच, डी यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा, वोरकोविच इसके प्रेसिडेंट हैं। फिलहाल हेडक्वार्टर आपसे पूछा था एग्जाम में आता, वो देख लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अब दोस्तों यहाँ पर हम, अ, फोर्टी फोर्थ एडिशन की बात कर ही रहे हैं, तो <coughs> एक्स्ट्रा पॉइंट देखो, तमिलनाडु का चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन की बात करें, इन्होंने official logo and the mascot launch किया था फोर्टी फोर्थ फाइड चेस ओलंपियाड का। और मैस्कॉट की बात करें तो घोड़ा है जिसका नाम है थम्बी, ठीक है। और ये घोड़ा तमिलनाडु का जो ट्रेडिशनल ड्रेस है, मतलब धोती और शर्ट पहन के ऐसे खड़ा है हाथ बांध के, है ना, थम्बी, याद रखिएगा। तो ये फोर्टी फोर्थ फाइड चेस ओलंपियाड का क्या है, मैस्कॉट भी है, लोगो भी है, हमने क्लास में पढ़ाया भी आपको, ठीक है। महेंद्र सिंह पूछ रहे हैं टॉर्च रिले क्या होता है। मेरे ख्याल से यार हम इतने भी अवेयर होने हमें होना चाहिए, हमने ओलंपिक के टॉर्च रिले नहीं देखे हैं। टॉर्च रिले तो मतलब यार इंपॉर्टेंट है ना, मतलब हम कुछ शुरू करने आ रहे हैं तो टॉर्च पूरे भारत में घूमेगी, मतलब टू क्रिएट अवेयरनेस। तो टॉर्च रिले क्या होता है सुन के थोड़ा सा मैं अद्भुत हूं, मतलब कि यार ये तो हम लोग को बचपन से मालूम है कि टॉर्च रिले होता है जब ओलंपिक लेवल के इवेंट होते हैं या फिर एशियन गेम्स के होते हैं या कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं, तो टॉर्च रिले वहां पे होता है।
ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। तो ये हमने इंफॉर्मेशन दी। इसके अलावा तेलंगाना के राहुल श्रीवास्तव जो हैं ये चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने भारत के। इन्होंने नाइन्थ कैटोलिका चेस फेडरेशन इटली में हुआ था, वहां पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, Indian grand master R Praggnanandhaa, इन्होंने Norway chess group A open chess अभी जीता रिसेंटली में, ये हमने पढ़ाया भी आपको। Norway chess group A Indian grand master R Praggnanandhaa जीता, हम लोग पढ़े हुए हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे हम लोग थोड़ा सा दिनेश कार्तिक जी के बारे में। तो Dinesh Karthik break M S Dhoni record. तो दिनेश कार्तिक ने एम एस धोनी का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है, सबसे ज्यादा उम्र में 50 मतलब हाफ सेंचुरी मारना अगेंस्ट एनी टीम। और मजे की बात यह कि दोनों टीम ने, दोनों प्लेयर ने ये रिकॉर्ड बनाया था अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। देखिए, Dinesh Karthik became the oldest Indian cricketer to achieve a T twenty half century on June 17, breaking the mark set by the former Indian captain M S Dhoni. तो दिनेश कार्तिक जो हैं ये ओल्डेस्ट इंडियन क्रिकेटर बन चुके हैं टी ट्वेंटी में हाफ सेंचुरी मारने। इन्होंने धोनी का रिकॉर्ड ब्रेक किया। कैसे देखो यहाँ पे, तो he became the oldest Indian to reach 50 run in T twenty international with half century at 37 year and 16 days. 37 साल के और 16 दिन के ये हैं, 37 साल के हैं, 16 दिन के ये अगेंस्ट द साउथ अफ्रीका। ठीक, वहीं देखिए, when M S Dhoni score 50 run against South Africa in 18, he was 36 year and 2 to 9 days old. ठीक है, तो धोनी ने जब रिकॉर्ड ये बनाया था तब वो 36 साल के थे और दो सौ उनतीस दिन के थे। और वहीं कार्तिक की बात करें 37 ईयर एंड 16 डेज के थे। तो इस तरह से दिनेश कार्तिक ने सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा उम्र में किसी भी टीम के खिलाफ 50 रन बनाया, जो कि रिकॉर्ड बन गया अपने आप में, ठीक है, भारत के लिए। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों, ठीक, हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे, अवार्ड एंड ऑनर की बात करेंगे। अवार्ड एंड ऑनर में हमारे पास पहली information, Bengaluru airport recognise as the best in the India and South Asia. तो बेंगलोर एयरपोर्ट को बेस्ट बोला गया है इंडिया में और साउथ एशिया में। अब ये बेस्ट क्यों बोला गया, कहां बोला गया, आइए पूरी बात देखिए। द केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम केम्पेगौड़ा भी है, ठीक है। The Kempegowda international airport in Bengaluru has bagged the best recognized best regional airport, ठीक, in India and the South Asia title in the 2022 Skytrax world airport awards. ठीक है, तो 2022 के स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड में बेंगलोर को अवार्ड मिला है बेस्ट रीजनल एयरपोर्ट का, इंडिया में, साउथ एशिया में। बेस्ट रीजनल एयरपोर्ट की बात हो रही है, not international, best regional airport. ठीक, the award is based on the feedback from the customer is survey connected globally. तो मतलब फीडबैक, फीडबैक फॉर्म के हिसाब से इनको ये अवार्ड दिया गया और ये अवार्ड सेरेमनी पेरिस में होगी, 16 जून को हो गई है, मतलब ये हो गई है, तो पेरिस में ये अवार्ड सेरेमनी हुई थी। फिर देख लीजिए यहाँ पे, तो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बेस्ट रीजनल एयरपोर्ट चुना गया इंडिया और साउथ एशिया लेवल पे, और ये अवार्ड फीडबैक में मिला है। और ये अवार्ड कहाँ मिला है? पेरिस में मिला है, 16 जून को ये हुआ था। ठीक है, चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। और अगर हम बात करें तो Bengaluru airport had also won the best airport award at the Wings India award in March 2022। दोस्तों आपको याद होगा विंग्स इंडिया जो सेरेमनी होती है पूरे पूरे एशिया की सबसे बड़ी सेरेमनी होती है ये, और इस बार कहाँ हैदराबाद में हुई थी, तो वहीं पर इनको ये अवार्ड मिला है बेंगलुरु को, तो ये भी देख लीजिएगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं next point, summit and conference की बात करें तो फोर्टीन्थ ब्रिक्स समिट 23 जून को होने वाला है बीजिंग चाइना में। फोर्टीन्थ ब्रिक्स समिट जो है चाइना में होने वाला है, बट ये इवेंट वर्चुअल होगा बिकॉज चाइना में कोविड नाइनटीन थोड़ा पीक पर है अपने, है ना। तो चौदहवां ब्रिक्स समिट, यानी इसके एक साल पहले भारत में हुआ था, वो थर्टीन ब्रिक्स समिट था। तो फोर्टीन्थ ब्रिक्स समिट आपके एग्जाम में एडिशन और कहां पे ये होगा ये पूछा जा सकता है। तो ये फोर्टीन्थ एडिशन है और कहां पर होगा, चाइना में होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो fourteen summit of the BRICS countries, ठीक, मतलब Brazil, Russia, India, China, South Africa, B R I C S, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ठीक है। तो ये दोस्तों कहां पे होगा, ये बीजिंग में होगा तेईस जून को, via video link. Video link का मतलब ये वर्चुअल होने वाला है, ठीक है। देखिए Chinese president Xi Jinping will chair the summit, तो ये भाई चाइना में हो रहा है तो वही लीड करेंगे, है ना। आगे देखिए the theme of the summit, ये इंपॉर्टेंट है, foster high quality BRICS partnership, usher in new era of global development, ठीक है। तो थीम क्या है इस बार की थीम है foster high quality BRICS partnership, usher in a new era of our global development, ये इसकी थीम है। तो फोर्टीन्थ ब्रिक्स समिट चाइना में होने वाला है वर्चुअल, और इसकी थीम आपको बताई गई है, एडिशन इस फोर्टीन्थ, याद रखिएगा, ठीक है। अबाउट ब्रिक्स, तो ब्रिक्स का एस्टैब्लिशमेंट ईयर दो हज़ार छह, हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है और पांच देश में है। South Africa was the newest member, सबसे लास्ट में साउथ अफ्रीका ऐड हुआ था इसमें दो हज़ार दस में, ठीक दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। अब यहां क्या बोला गया है, अगर हम बात करते हैं minister of state for culture and external affairs Meenakshi Lekhi ने सेवेंथ ब्रिक्स कल्चर मिनिस्टर मीटिंग को अटेंड किया था, सातवां एडिशन कल्चर मिनिस्टर्स मीटिंग, तो ये भी हमने पढ़ाया आपको हालांकि, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, डेज की बात करेंगे तो डेज में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन ऑस्टिक प्राइड डे 18 जून को मनाया गया, ठीक है। तो 18 जून को ऑस्टिक, ऑस्टिक बीमारी होती है, ऑस्टिक प्राइड डे, ऑस्टिक बीमारी जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा ना तारे जमीन पे, तो वैसी प्रॉब्लम ही होती है। ऑस्टिक प्राइड डे थीम है इसकी challenges and opportunities in a post pandemic world, challenges and opportunity in a post pandemic world. और ये जो डे है ये 18 जून को हम मनाते हैं, 2005 से मना रहे हैं, तो ये देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पहला international day for countering hate speech 18 जून को शुरू हुआ है ना, तो देख लीजिए पहला अभद्र भाषा international day for countering hate speech, तो ये 18 जून को शुरू हुआ है, पहली बार ये शुरू हुआ है, फर्स्ट है, तो ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
18 जून को international day for the countering hate speech, ये फर्स्ट एडिशन था दोस्तों, ठीक। इस इसकी थीम क्या बड़ी है, role of education to address the root cause of hate speech and advance inclusion, non discrimination and peace, इसकी पूरी थीम है। रोल ऑफ एजुकेशन से याद कर लीजिए, और लास्ट में आपका क्या है, नॉन डिस्क्रिमिनेशन एंड पीस है, ऐसे याद कर लीजिए बस, ठीक है, ताकि एग्जाम में आए। पहला एडिशन है तो एग्जाम में आ सकता है बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं guys, next point, sustainable gastronomy day 18 जून। तो सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे 18 जून को हम मना रहे हैं, देखिए यहाँ पे 18 जून सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे और थी, और ये कब स्टार्ट हुआ है, ये स्टार्ट हुआ है 2016 से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, स्टेट लेवल न्यूज की बात करेंगे यहाँ पर। तो स्टेट लेवल न्यूज में पहली इंफॉर्मेशन हमारे पास, Gujarat become the first state in the country to launch Balika Panchayat, panchayat, ठीक है। तो गुजरात हमारे देश का पहला स्टेट बन गया है जहां पे कई सारे गांव में बालिकाएं जो हैं वो पंचायत को लीड कर रही हैं, ठीक है। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे। तो Gujarat has become the first state in country to launch Balika Panchayat. It is a panchayat of girls which aim to promote the social and political development of girl and ensure their active participation in politics. यानी यहाँ पे जो लड़कियों की पंचायत है, इसका उद्देश्य है गर्ल्स को मतलब सोशल लेवल पे और पॉलिटिकल लेवल पे डेवलप करना, ताकि महिलाओं का, बच्चों का आगे चलकर राजनीति में एक्टिव पार्टिसिपेशन हो, ठीक। It is manage by the girls in the 11 to 21 year age group. तो 11 साल से लेकर 21 साल तक के लोग यहां पर हैं, ठीक है। और ये पहली बार कहां लॉन्च हुआ था? तो ये लॉन्च हुआ था कुनरिया, मस्का, मोटागुआ एंड वात्सर विलेज। देखो कुनरिया, मस्का, मोटागुआ और वटसर गांव में शुरू हुआ ये कच्छ रीजन में। हालांकि इतना डीप में मुझे लगता है कच्छ, कच्छ डिस्ट्रिक्ट में शुरू हुआ, ये पढ़ लेना बस गुजरात के, तो वहां पर ये शुरू हुआ। तो गुजरात पहला स्टेट बन गया हमारे देश का जहां पे बालिका पंचायत शुरू हुई है। इसका ऑब्जेक्टिव है कि मतलब गर्ल्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन इन पॉलिटिक्स। 11 साल से 21 साल की बच्चियां इसमें हैं, ठीक। और ये कच्छ रीजन में शुरू हुआ ये दोस्तों। About Gujarat, capital Gandhinagar, chief minister Bhupendra, Bhupendra Patel और Acharya Devvrat is the governor of the Gujarat. दोस्तों तो ये मेरी प्रोफाइल है अकेडमी पर, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके लिए बिग अनाउंसमेंट है, 26 जून को 10 बजे आपका टेस्ट है और ये टेस्ट आपका है Scholarship Test है। इसमें आप कैसे करना है पार्टिसिपेशन दोस्तों, तो हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी आपको, वहां पर इसका लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करिए और हमारा कोड AVP10 लगाइए, आपको फ्री मिलेगा एनरोलमेंट। और 26 तारीख को 10 AM पे आपको टेस्ट देना है। अगर आपकी रैंक फर्स्ट आती है आपको लैपटॉप मिलेगा, रैंक 2 को मोबाइल मिलेगा, रैंक 3 को मिलेगा 5000 रुपए का गिफ्ट वाउचर, रैंक 4 को मिलेगा, रैंक 3 को मिलेगा सॉरी ईयरपॉड मिलेगा, रैंक 4 को मिलेगा 5000 का गिफ्ट वाउचर और रैंक 5 को मिलेगा 2500 रुपए का वाउचर, ठीक है।
और दोस्तों complete batch for the RRB PO and clerical 2022, Arun Singh Rawat and Puneet Kumar Sharma, यानी टीम एबी के सबसे इंपॉर्टेंट दो स्तंभ, इनका बैच आ रहा है। और ये कंप्लीट बैच है for the clerical and PO, prelims का बैच है आपका, ठीक है। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जरूर ज्वाइन करिए। हमारा कोड इसमें क्या है, हमारा कोड है AVP10, जिसके थ्रू आप एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा अगर आप Unacademy में एडमिशन लेते हैं तो इनके कोर्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे इस साथ में आपको और भी जो टॉप एजुकेटर्स हैं उनके कोर्स मिल जाएंगे आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट सबका कोर्स मिलेगा, ठीक है। तो और भी बैच आ रहे हैं दोस्तों, देखो यहाँ पे ध्यान से, ये सब कोर्सेज कॉन्टिन्यूअस आ रहे हैं आपके सामने, तो इनको ज्वाइन कर लीजिए। आप Unacademy ज्वाइन करेंगे तो आपको बैंक एग्जाम का पूरा प्रीलिम्स का टेस्ट मिलेगा, ठीक है। आप देख लो, इनका टाइम नोट कर लो कब टेस्ट है आपका। इसके अलावा दोस्तों Unacademy पर आपको आस्क के डाउट फीचर मिलता है कि आप डाउट को अपने, जैसे फॉर एग्जांपल आप क्लास में हो और आप अपने टीचर्स डाउट नहीं पूछ पाए या बाद में कोई डाउट आ गया, तो उस डाउट का स्क्रीनशॉट लीजिए और आपका जो ऐप है और जो ये लैपटॉप चलाते हो आप, वहां पे डाउट एंड सोल्यूशन पे जाओ, क्लिक करो, आस्क डाउट पे जाकर अपने डाउट को अपलोड कर दो स्क्रीनशॉट, तो आपको Unacademy की तरफ से मिल जाएगा सोल्यूशन इसका, ठीक है। दोस्तों फीस की बात करते हैं, तो अगर आप Unacademy ज्वाइन करते हो प्लस के साथ, ठीक है, तो उसकी फीस कितनी है, तो 24 महीने की फीस इसकी है कितनी, तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ के हिसाब से, और 12 मंथ की फीस कितनी इसकी दोस्तों, पाँच सौ बयालीस रुपए पर मंथ के हिसाब से। और यहाँ भी हमारा कोड है AVP10, आपको मिल जाएगा डिस्काउंट 10% का। पर मंथ के हिसाब से आपके EMI option available होते हैं, ठीक है। आइकॉनिक की बात करें दोस्तों, तो आइकॉनिक में 24 महीने की फीस आपकी है तीन सौ नब्बे रुपए और 12 मंथ की है छह सौ पचास रुपए फीस है आपकी बस, ठीक है। हमारा कोड आप लगाइए, ठीक है, आपको 10% का यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा दोस्तों, ठीक। चलिए इसके एमसीक्यूज के लिए हम मिलेंगे रात वाली क्लास में टेन टेन पर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, आप लोग क्लास में आए, मिलते हैं आपसे। हाँ।